यानि राहुल गांधी के बयान को OBC समाच के अपमान से जोड़कर बीजेपी अब देश भर में अभियान चलाने वाली, जिसका जिम्मा बीजेपी OBC मोर्चा को दिया गया सुत्रों के मुताबिक बीजेपी को ओवी सी मोर्चा गाउं गाउं चलो घर घर चलो अभियान शुरू करने जा रहा है पार्टी के स्थापना दिवस्ट 6 अप्रेल से लेकर 14 अप्रेल यानि अमबेटकर जयनती तक बीजेपी देश भर में ये बड़ा अभियान चलाएगी इन 9 दिनों के अभियान में कारकरताओं के साथ साथ पार्टी के तमाम दिगज नेता और मंत्री लोगों के घर घर जाएंगे पार्टी ने तै किया है कि उनके नेता देश के 1 लाख गावों में करीब 1 करोड घरों तक पहुंचेंगे और लोगों से मोधी सरकार ने 9 साल में OBC समाच के हित में जो फैसले लिये हैं उससे अवगत कराएंगे इसके साथ ही बीजेपी नेता OBC वोटर्स को ये भी बताएंगे कि कैसे कॉंग्रेस और दूसरे विपक्षिदल OBC के खिलाफ काम कर रहे हैं बीजेपी 6 अप्रील यानि की पार्टी के अस्थापना दिवस से लेकर 14 अप्रेल भीमराव अंबेदकर की जैनती तक गाउं गाउं चलो घर घर चलो अभियान चलाएगी जिसके तहत वो एक लाख गाउं में एक करोड परिवार तक पहुंचेगी इसके पीछे का मकसद ये है कि वो OBC समाज के बीच जाकर किन सरकार ने उनके लिए रिजर्वेशन से लेकर तमाम जितने भी मसले उनके फायदे का काम किया है उसको वो लोगों को बताएगी लेकिन अब राहुल गांधी का मुद्दा भी इसमें सामिल हो गया है बीजेपी ने राहुल गांधी को सूरत कोट से दो साल की सजा मिलने के बाद आमाना मामदे में सजा मिलने के बाद ये तै किया है कि अपने तमाम मुद्दों के साथ राहुल गांधी का मुद्दा भी जो रेगी और OBC समाज को ये समझाने का परयत्म करेगी कि कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांधी OBC के खिलाफ हैं, OBC विरोधी हैं। बड़ी आबादी और लोक सभाच उनाव के लिए OBC बहुत महत्पूर्ण है, चुकि देश की जो पूरी जन संख्या है, उसमें OBC का प्रिचसत है, पचास प्रिचसत से जादा है। बगहर सीट पर दस से पचास फीसदी तक वोट OBC तपके के हैं। राहूल गांधी पर जिस मोधी समाज के अपमान का आरोप लगा है, देश में उनकी संख्या तकरिबन 7.5 फीसदी के करीब है। लोग सभा की करीब 160 सीटे ऐसी हैं जहां BGP या तो कमजोर है या फिर वहां कभी चुनाव नहीं जीती है। ऐसी सीटों पर BGP खास फोकस हैं जिससे 2024 के चुनाव में साहे 300 प्लस का लक्ष पूरा किया जा सके। OBC समाज के बीच पैट बनाने के पीछे BGP की नियत यह है कि उन्हें OBC समाज का पूरा वोट चाहिए। दरसल लोक सभा की लगवग हर सीट पे 10 फिजदी से लेकर 50 फिजदी वोट OBC का है। लिहाजा OBC वैसे तो BJP के साथ है लेकिन BJP इस बार चाहती है कि उसके 350 प्लस सीटों का जो सपना है और 50 फिजदी से अधिक वोट पाने का जो सपना है वो OBC के जरिये सिद्ध हो और इसी वजह से BJP लगातार OBC समदाय को रिजहाने के लिए तरह-तरह के कारेकरम चला रही 24 के यदि चुनाव को लेकर के हम फोकस करें तो उसमें एक चीज दिखाई देती है कि जिस तरीके से OBC की आबादी है हिंदुस्तान के अंदर और उसके बाद में उनका वोट बैंक है और भारती जनता पार्टी इसकी बड़ी स्टेक होल्डर से हैं तमाम सारे जो बड़े राज्य हैं उनमें निर्णाय की स्थिती में OBC खड़ा हुआ है उत्तर प्रदेश है उत्तर प्रदेश के अलावा बिहार है मद्द प्रदेश है चतीजगर है राजस्थान है दूसरे और तमाम सारे राज्य हैं इसलिए आप यह समझ सकते हैं कि भारती जनता पार्टी को जो मेजर वोट सेयर वाले राज्य हैं उनमें जीतना है तो OBC को फोकस करना पड़ेगा